Friends welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ fraction. जो छोटे बच्चे होते हैं सेकंड थर्ड क्लास में, उसको सिंपल fraction हम उनको कैसे समझा सकते हैं। हाफ क्या होता है, वन थर्ड क्या होता है, वन फोर्थ क्या होता है। हम बहुत डीप में नहीं जाएंगे, बस सिंपल fraction उनको कि कैसे उनको हम समझाएंगे। जैसे कोई भी आप ऑब्जेक्ट कुछ भी आप ले लीजिए, यहाँ पे जैसे मैंने एक सर्किल बनाया ऐसे। सबसे पहले तो fraction क्या होता है, तो किसी भी एक पूरा जो कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको या तो हाफ इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं, हाफ हो, वन थर्ड हो, मतलब थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया, फोर पार्ट्स में डिवाइड किया, तो वो fraction होता है। उसका जो वो पार्ट होता है वो fraction होता है। अब यहाँ पे मैंने एक सर्किल ले लिया है। सबसे पहले मैं इसको बीच से इक्वली डिवाइड कर रही हूँ। अब ये इस होल ऑब्जेक्ट का हाफ कर दिया मैंने, ये कोई ऑब्जेक्ट है इसको मैंने हाफ किया, तो इसका जो एक पार्ट है उस वो हाफ वन बाई टू, इस तरह से ये होल ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का दो पार्ट में मैंने डिवाइड कर दिया है इक्वल। तो इसको कैसे हम दिखाते हैं, वन बाई टू इस तरह से लिखते हैं। एक पार्ट को दो भाग में डिवाइड कर दिया है, तो ये एक पार्ट को हम ये वन बाई टू हाफ ये बोलते हैं। वन बाई टू मीन्स ये हाफ हो गया इस पूरे पार्ट का। इस तरह से कोई ऑब्जेक्ट लेके आप बच्चों को बता सकते हो, कोई भी चीज़ जिसको हाफ ट्रिपल जो आप बहुत अच्छे से उसको इक्वली डिवाइड कर पाए, या इस तरह से डायग्राम बना के। अब जैसे एक और मैंने ले लिया सर्किल, अब मैं इसको डिवाइड करूँगी इक्वली थ्री पार्ट में। अब इसका जो वन पार्ट होगा वो क्या कहलाएगा, one by three, one by three मतलब एक को हमने एक ऑब्जेक्ट को तीन पार्ट में डिवाइड किया तो उसका जो एक पार्ट है वो वन बाई थ्री कहलाएगा। इसी तरह एक और हम सर्किल बनाते हैं, इसको मैं इक्वली डिवाइड कर रही हूँ फोर पार्ट में। अब इसका जो एक पार्ट है वो क्या कहलाएगा, वन बाई फोर। अब इसमें क्या है, ये जैसे हमने एक पार्ट को वन बाई फोर बोला, अगर हम इस दो पार्ट को लेते हैं एक साथ और ये पूरे इसके चार पार्ट हमने किए हैं इस होल ऑब्जेक्ट का, और इसका दो पार्ट लिया हमने, हम इसको कैसे शो करेंगे? तो हम इसको टू बाई फोर इस तरह से हम इसको करेंगे। अब जैसे इसका इसका दो पार्ट हम लेंगे, अगर ये दोनों पार्ट हमने ले लिया, सिंगल पार्ट को तो हम वन बाई थ्री शो कर रहे हैं, अगर दो पार्ट लेंगे तो टू बाई थ्री, ये हाफ है तो ये हाफ इधर भी हाफ ही रहेगा, क्योंकि इधर भी सिंगल पार्ट है, इधर भी सिंगल पार्ट ही है, तो ये हाफ है, ये हाफ है, दोनों मिलके एक पूरा होल ऑब्जेक्ट होगा। ये टू बाई थ्री और वन बाई थ्री इतना जब हम मिलाएंगे तो ये पूरा ऑब्जेक्ट बनेगा। ये टू बाई फोर और वन बाई फोर, और यहाँ पे एक जो पार्ट है ये भी वन बाई फोर, अगर इस चारों को मिलाएंगे हम, sorry one by four, one by four और टू बाई फोर, ये सब सारे पार्ट को मिलाएंगे तो ये पूरा होल ऑब्जेक्ट बनेगा। तो इस तरह से इसको कितने भी पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं और उसका जितने भी पार्ट में करेंगे तो सबसे पहले एक पार्ट को हम वन बाई जितने पार्ट में डिवाइड किया हमने, अगर फाइव में डिवाइड किया तो वन बाई फाइव, सिक्स में डिवाइड किया तो वन बाई सिक्स, इस तरह से होगा। और उसके जितने पार्ट को अगर अलग, इन तीनों पार्ट को अगर हम साथ में करना चाहें, इन तीनों पार्ट को अगर जैसे एक और मैं ले लेती हूँ, इसको मैंने इस तरह से किया। अब ये ये पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट, इसको अगर तीन को हम साथ में हम बताना चाहें कि इस पूरे ऑब्जेक्ट का कितना पार्ट ये होगा, तो ये थ्री बाई फोर, इस तरह से हम इसको शो करेंगे। तो इस तरह से छोटे बच्चों को fraction आप सिखा सकते हैं बहुत आसानी से। कोई भी ऑब्जेक्ट लेके उसको पार्ट में डिवाइड करके या डायग्राम बना के उनको समझा सकते हैं इस तरह से। सिंपल fraction पहले one half, one third, one fourth, ये क्लियर हो जाएगा तो आगे की चीज़ें फिर ऊपर क्लास में जाके चीज़ें और बहुत सारी आती हैं, लेकिन सेकंड थर्ड के बच्चों के लिए ये काफ़ी होता है उनको fraction इस तरह से। फिर इसमें fraction का एडिशन कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें आगे चल के बताई जाएंगी। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.